सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सबसे पहले सतगुरु माता जी का शुक्राना, जिनकी अपार कृपा से, जिनकी असीम कृपा से दासी आप जी के चरणों में ये विचार रखने जा रही है। इन विचारों द्वारा हमें यही समझाया गया है, जिस तरह sampuran hardev vani में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने भी कहा है, कर्म जिसका बोलता है सच्चा वो प्रचारक है, जो स्वयं को ही सुधारे सच्चा वो सुधारक है। कहते हैं कि जो अपने कर्मों के द्वारा अपने आप का सुधार करता है वही सच्चा सुधारक और प्रचारक है। कहते हैं कि इंसान अपने आप को सुधारने की जगह दूसरों को सुधारने के लिए ज़्यादा परेशान रहता है। महापुरुष समझाते हैं कि तुम अपने आप का सुधार करो तो दुनिया अपने आप ही सुधर जाएगी। ऐसे ही एक बार पेट्रोल से लबालब भरा एक टैंकर दिल्ली से बॉम्बे के लिए रवाना हुआ। रास्ते में चलते चलते वह अचानक रुक गया। ड्राइवर हैरान होकर नीचे उतरा। उसने टैंकर का मुआयना किया। दो दिन पहले ही मिस्त्री ने टैंकर को ठीक किया था। आखिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि टैंकर रुक गया? बहुत कोशिश की लेकिन टैंकर जरा सा भी आगे नहीं बढ़ा। पास में ही मैकेनिक की दुकान थी। ड्राइवर ने मैकेनिक को बुलाया। मैकेनिक ने एक एक पुर्जे का निरीक्षण करना शुरू किया। उसे कहीं कोई खराबी दिखाई नहीं दे रही थी। आधा घंटा निरीक्षण करने के बाद उसने ड्राइवर को बताया, पेट्रोल नहीं है। ड्राइवर गुस्से में चिल्लाया, क्या बात करते हो, टैंकर पेट्रोल से लबालब भरा है। मैकेनिक ने कहा, मैं टैंकर के पेट्रोल से भरे होने की बात नहीं कर रहा हूँ, वह भरा है या खाली है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस टैंकर की खुद की पेट्रोल की टंकी में पेट्रोल ख़त्म हो गया है, इसलिए यह रुक गया है। अच्छा, ड्राइवर कहता है, अच्छा अगर मैं ऊपर के टैंकर से थोड़ा पेट्रोल निकालकर इस टैंकर की पेट्रोल की टंकी में डाल दूं तो क्या यह टैंकर चल जाएगा? तो आगे से मैकेनिक ने कहा, हाँ बिल्कुल चल जाएगा। कहते हैं कितनी अजीब बात है कि टैंकर में पेट्रोल भरा है, फिर भी पेट्रोल की कमी के कारण ही टैंकर ने चलना बंद कर दिया है। कारण कारण यही है, जो पेट्रोल टैंकर में भरा है वह दूसरों को बेचने के काम आएगा। इस टैंकर का खुद का काम जो उसी पेट्रोल से चलेगा जो उसकी अपनी टंकी में होगा। अगर उसकी टैंकर की टंकी में पेट्रोल है तो तभी टैंकर चल पाएगा। चाहे बेशक टैंकर के अंदर पेट्रोल रखा हुआ है, लेकिन वो पेट्रोल काम नहीं आएगा। काम वही आएगा जो टंकी के अंदर है। अगर टंकी खाली है तो टैंकर कैसे चलेगा? अगर टंकी में पेट्रोल डाला जाएगा तभी टैंकर चल पाएगा। इसी तरह इंसान दूसरों को समझाने के लिए अपने दिमाग का लबालब टैंकर लिए घूमता है। sampuran avtar vani में भी शब्द नंबर 278 में लिखा है, अपनी खबर न लैंदा मूर्ख लोकां नूं समझांदा ए। अपने आप का तो पता नहीं है, लेकिन दूसरों को समझाने में, सलाह देने में लगा हुआ है। संसार में सबसे आसान काम है सलाह देना, ऐसा होना चाहिए या वैसा होना चाहिए। इन विषयों पर घंटों भाषण दिए जाते हैं और कहते हैं कि उस काम को करने की वो ऐसी बातें करके, सलाह दे के, सुनकर सुनाकर इंसान ये समझता है कि मैं उस काम को करने की जिम्मेदारी से मुक्त हो गया हूँ, लेकिन इससे उसका कुछ भी बनने वाला नहीं है। उसका फ़ायदा तो तभी होगा जब वे बातें जो वह दूसरों को समझा रहा है उसके अपने जीवन में कर्म रूप में ढल जाएंगी। स्वामी विवेकानंद जी अमेरिका में विश्व शांति का संदेश देने गए। एक मीटिंग में उन्हें सुनने के लिए हजारों श्रोता इकट्ठे हुए। तो अपने स्पीच में स्वामी विवेकानंद जी ने कहा कि मुझे सुधारक चाहिए। हाल ही में बैठे कई सज्जनों ने हाथ खड़े कर दिए। तब स्वामी विवेकानंद जी ने कहा, अभी मैंने अपनी बात पूरी नहीं की है, मुझे वे सुधारक चाहिए जो अपना खुद का सुधार कर सके। इसी तरह कहते हैं कि सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज भी फरमाते कि जो महापुरुष होते हैं वो सिर्फ उपदेश ही नहीं देते, बल्कि संसार के सामने अपना जीवन भी पेश करते हैं। उन्होंने जो बात समझानी होती है वह खुद करके भी दिखा देते हैं। जिस तरह यह अगस्त का महीना जब से भी जब से शुरू हुआ है, फर्स्ट अगस्त से इन्हीं तीनों मातृ शक्तियों का ही जिक्र हो रहा है। इन्होंने कर्म रूप में करके दिखाया, कर्म रूप में हर एक बात को जी कर दिखाया। ये नहीं कि सिर्फ कहा ही है, सिर्फ सुना ही है, नहीं, करने, कहने और सुनने से पहले करने में विश्वास रखा।
कि हम कर्म करेंगे तभी बात बनेगी। इस तरह देखो कैसे हमें जगत माता बुधवंती जी की भी बातें कि उस समय कोई इतनी फैसिलिटीज़ भी नहीं होती थी। अगर आधी रात को भी कोई सेवादार आ गया है तो उसके लिए भी खाना बनाना, अगर मान लो बरसात आ रही है, उनके वस्त्र गीले हो गए हैं तो उनको भी दूसरे वस्त्र देने। कई बार तो शहंशाह जी के वस्त्र दे देते थे कि आप ये पहन लो। उस समय इतनी फैसिलिटीज़ नहीं होती थी, इतने कपड़े भी नहीं होते थे, इतना खाने का भी नहीं होता था सामान, बहुत कम फैसिलिटीज़ थी। आजकल तो बहुत फैसिलिटीज़ आ गई हैं। तो कहते हैं कि ऐसे समय में जगत माता बुधवंती जी ने हर एक सेवादार की इस तरह सेवा की कि सभी मेरे अपने बच्चे हैं। एक माँ बन के की ये सारे संसार की माता थी और किस तरह हर एक का ध्यान रखना, कपड़े धोने, खाना खिलाना, आधी रात को भी कोई आ जाता था तब भी। कहते कि दिल्ली भवन निर्माण जब हो रहा था, दिल्ली में भवन तो काफ़ी हैं, लेकिन एक भवन की बात की गई है कि उस समय उस समय जब दिल्ली में किसी भवन निर्माण का काम चल रहा था तो जो मिस्त्री महापुरुष थे उनके लिए भी माता जी खाना बनाते, उनके भी कपड़े धोते। इस तरह हर एक इंसान का किस तरह ध्यान रखा, कर्म रूप करके दिखाया। ऐसे ही निरंकारी राज माता जी भी हमें किस तरह समझा रहे हैं कि हमने प्यार से रहना है और जिस बात को हमने नहीं बोलना उसे नहीं बोलना। जिस तरह हमारे बहन मोहनी आहूजा जी, जिस तरह हमारे अमृतसर वाले बहन जी जो बाबा जी की सिस्टर हैं, बहन निरंजन जी, हमें समझा रहे थे। कहते हैं कि हम जब छोटे छोटे थे तो राजमाता जी ने एक बार किसी बहन के साथ मार्केट जाना, वो सेवादार बहन कहते हैं कि मुझे कहने लगी कि मेरे घर में जाकर बोल आओ कि मैं राजमाता जी के साथ मार्केट जा रही हूँ। तो वो बहन जब बोलने, बहन निरंजन जी जब उनके घर में बोलने गए या मैसेज देने गए तो आगे से कहते हैं कि जो उस बहन की नूँह थी, पुत्र वधू थी, वो कहती है कि इसको तो कोई काम ही नहीं है, सारा दिन घूमती रहती है, सारा दिन घूमती रहती है, इसको कोई काम ही नहीं है। जब बहन निरंजन जी कहते हैं राजमाता जी के पास दासी आई और राजमाता जी ने कहा कि आप मैसेज दे आए हो, मैंने सहज सुभाए, मुझे इतनी समझ तो थी नहीं, बचपना था, मैंने राजमाता जी से बोल दिया कि राजमाता जी वो जो उस बहन की नूँह है, बेटे की बहू है, वो कह रही थी कि तू सारा दिन घूमती रहती है, इन्नू होर कोई काम ही नहीं है। तो आगे से राजमाता जी ने कहा, बेटे आपने जो ये बात सुनी है इसको यहीं छोड़ देना है, उस बहन को नहीं बताना, नहीं तो उसके घर में लड़ाई झगड़ा हो जाएगा। इस तरह राजमाता जी जो गृहस्थी के पर जो परिवार थे, इन परिवारों में भी किस तरह मेल जोल बना रहे, जो बात नहीं कहनी वो नहीं कहनी, ताकि उनके घर में लड़ाई झगड़ा ना हो, कलह क्लेश ना हो, शांति बनी रहे। तो यहाँ भी इस तरह समझाया। और सत्संग के लिए भी किस तरह राजमाता जी को कई बार बुखार भी होता, फिर भी राजमाता जी बुखार में भी सत्संग करने चले जाते। कर्म करके हमें समझा रहे हैं कि हमने सेवा सिमरन सत्संग को अपने जीवन का एक अभिन्न अंग बनाना है और इस तरह हमने अपना जीवन गुजारते जाना है। फिर माता सुविंदर जी की भी बातें हो रही हैं कि किस तरह माता सुविंदर जी भी सबको सेवा की, सत्संग की, सिमरन की प्रेरणा देते। जिस तरह एक बहन ने कहा कि मेरे घर में बड़ी परेशानी है माता जी, खर्चे भी अधिक बढ़ गए हैं, ज़्यादा इनकम भी नहीं है, बच्चे भी बड़े हो गए हैं, इनकी शादियां भी करनी है, आप जी आशीर्वाद दो। तो माता सुविंदर जी ने कहा कि आप सत्संग किया करो। उस बहन ने उस वचन को झोली में डाला और आज वो बहन बहुत ही खुश है। कहने का भाव कि इन मातृशक्तियों ने खुद भी कर्म किया है, कर्म करके दिखाया है। ऐसे ही एक मंसूरी की भी बात आती है कि रात के समय माता सुविंदर जी घूमने जा रहे थे और बहनें भी थी। तो माता सुविंदर जी ने देखा कि एक गटर का ढक्कन जो है खुला पड़ा है, कहीं और पड़ा हुआ है। तो कहते हैं कि राज माता जी ने देखा, बाबा जी भी आ रहे थे पीछे पीछे, तो बाबा जी ने वो ढक्कन उठाकर उसको ढक दिया और माता जी भी इस तरह इस काम में सहायक हुए। और कहते हैं कि इसी तरह एक बार कहते हैं कि कोई शराब पिए हुए रास्ते में गिरा हुआ था, ये भी मंसूरी की घटना है। तो वो भी किस तरह है माता जी ने उस महात्मा को, उस रिक्शे वाले को, सॉरी दासी महात्मा ही कहे कि उस रिक्शे वाले को जिसने शराब पी रखी थी उसको कोठी में निरंकारी कॉलोनी ले आए और फिर सेवादार महात्माओं को कहा कि इनका ध्यान रखना, जब ये होश में आ जाएं तो सुबह इनके घर छोड़ आना। तो किस तरह उनका पता पूछ कर दूसरे रिक्शा वालों से उनके घर सुबह सेवादार महात्मा छोड़ के आए। हर एक महात्मा का ध्यान रखना। इसी तरह कहते हैं कि एक बार माता सुविंदर जी मार्केट में घूमने जा रहे थे। रात के समय माता जी वैसे ही घूमने के लिए जा रहे थे खाना खाने के बाद, और बहनें भी थी। कहते हैं माता जी ने एक इंसान को देखा जो सड़क पर बैठा हुआ रो रहा था। तो माता जी ने, माता सुविंदर जी ने उससे पूछा कि आप क्यों रो रहे हो? वो कहने लगा कि मैंने, मैं बॉम्बे से आया हूँ और अब मैंने अपने घर बॉम्बे जाना है और मेरा सामान चोरी हो गया है, मेरे पास अब जाने के लिए किराया भी नहीं है। तो माता सुविंदर जी ने साथ वाली बहनों को कहा कि इनको निरंकारी कोठी ले चलो, निरंकारी कॉलोनी ले चलो। और वहाँ ले गए और सेवादार महात्माओं से कहा कि इनका, इनको खाना पी, खाना भी खिलाओ, इनका सोने का भी अच्छा सा अरेंजमेंट करो और इनके सुबह के लिए इनकी टिकट भी, बॉम्बे जाने की टिकट भी इनकी बुक करवा दो।
रिजर्व करवा दो ताकि ये महात्मा अपने घर जा सके। दास दासी तो महात्मा ही कहेगी, हमारे लिए सारा संसार ही महात्मा है। तो इस तरह कहते हैं कि इतने दयालु, इतने कृपालु सतगुरु हमें मिले। और आज वक्त के सतगुरु बाबा बाबा हरदेव सिंह जी महाराज भी किस तरह उनके भी एक एक बात जब हम सुनते हैं तो हम हैरान हो जाते हैं कि किस तरह सतगुरु ने हर जगह अपना कर्म करके दिखाया। गटर वाली बात भी जैसे कि गटर का ढक्कन खुला हुआ था तो बाबा जी कुछ महापुरुष बाबा जी के साथ थे, वो महापुरुष आगे चले जा रहे हैं। बाबा जी ने वो ढक्कन काफ़ी दूरी पर पड़ा था, उसे उठाया और उसको गटर को ढका। और इसी तरह माता सुंदर जी ने भी मंसूरी जाते हुए एक गटर का ढक्कन खुला देखा तो उन्होंने भी अपने हाथों से उसको ढका। और किस तरह हर एक की बात को रखते रहे, ये अंतर्यामी होते हुए भी सिर्फ फिर भी हर एक की बात सुनते। और इसी तरह आज वक्त के सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज हमें एक एक टॉपिक देकर, टॉनिक देकर हमें समझा रहे हैं कि हमने कर्म में विश्वास रखना है। जितना हम कर्म में विश्वास रखेंगे उतना ही तभी बात बनेगी। कहते हैं कि सुनने सुनाने से बात नहीं बनेगी। जीवन का हर पल एक मौका देता है, हम खुद को पहले से बेहतर बनाएं। आओ हम भी दूसरों के बजाय खुद में बदलाव करें। हम सुधर जाएंगे तो हमारे कर्मों को देखकर दूसरे खुद ब खुद सुधर जाएंगे। जब कर्म बोलता है तो लंबे चौड़े भाषणों की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। कहते हैं कि थोड़े शब्दों में ही बहुत कुछ कहा जा सकता है। आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी कई बार तो तीन चार मिनट के ही विचार करते हैं और इतनी गहरी बात हमें समझा देते हैं। तो सतगुरु खुद कर्म करके दिखा रहे हैं कि हमने बोलना कम है और कर्म ज़्यादा करने हैं। संसार में निरंकार प्रभु की शरण शरण ही इंसान को विनाश से बचाती है। यह सारी सृष्टि समर्पण को ही आधार बनाकर चल रही है। सूर्य अपने पास कुछ नहीं रखता, वह समस्त जड़ चेतन पदार्थों को प्रकाश दे रहा है। यह सारी सृष्टि को प्रकाश दे रहा है। हवा दूसरों के लिए बह रही है, अग्नि दूसरों के लिए जलती है और धरती सबके लिए अनाज पैदा करके सबको जीवन दान दे रही है। ये सारे संसार के लिए भले के लिए ही है। पेड़ जो हैं वो फूल फल छाया दे रहे हैं, सभी के परोपकार के लिए हैं। नदियां भी परोपकार के लिए बह रही हैं, बादल भी समर्पित हो रहे हैं। यह संपूर्ण संसार आत्मसमर्पण का नमूना है। इसी प्रकार जब इंसान निरंकार के सामने अपने आप निरंकार सतगुरु के चरणों में अपने आप को समर्पित कर देता है, तब उसे जीवन जीने का अर्थ समझ में आ जाता है।
और उसे सारी प्राप्तियां भी अपने जीवन काल में ही हो जाती हैं। जब किसी इंसान पर सर्वव्यापी परम सत्य निरंकार प्रभु की कृपा होती है तब उसे भक्ति का मार्ग मिलता है। इंसान के जीवन जीने का यह सबसे श्रेष्ठ मार्ग है। यह जीवन मुक्ति का मार्ग है, यही योग मार्ग है, यही अमृत है। जब सतगुरु की कृपा के फल स्वरूप इंसान का ध्यान इस निरंकार में होता है तो इंसान इसी को ही विशेषता देता है और इसी को ही आधार बनाकर जीवन जीता है। हर पल, हर क्षण, हर श्वास इसी का एहसास करता है कि यह निरंकार मेरे अंग संग है, यह मेरे हर काम को देख रहा है। तब भक्ति मार्ग पर जीवन जीते हुए इंसान के जीवन में एक महत्वपूर्ण घटना घटित होती है, वह है जीवात्मा का समर्पण। खुद को पूरा पूरा सतगुरु के सामने समर्पण करना। अगर ऐसा हो जाए तो तत्ववेत्ता महात्मा कहते हैं कि फिर कुछ शेष बचता ही नहीं है, सीधे ही परम पद की प्राप्ति हो जाती है। आत्मा देह में रहते हुए विदेह वाली अवस्था को पा लेती है। इस बात का समर्थन सारे धर्म ग्रंथ भी करते हैं। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी में भी जिक्र है, तुम शरणाई आयो ठाकुर, तुम शरणाई आयो, उतर गयो मेरे मन का संसार, जब ते दर्शन पायो। अनबोलत मेरी बिरथा जानी, अपना नाम जपाया। हे मेरे सतगुरु सच्चे पातशाह, जिस दिन से मैं आपकी शरण में आई हूँ, मेरी सारी शंकाएं आपने दूर कर दी हैं। आपकी शरण में आकर मैंने निरंकार के दर्शन कर लिए हैं। सच्चे पातशाह, आपने मुझ पर बड़ी कृपा की है। आपकी कृपा से मुझे ज्ञान रूपी प्रकाश मिल गया है और इससे अज्ञानता का अंधकार दूर हो गया है। सतगुरु ने प्रभु से मिलवाकर इसके नाम का सिमरन करवा दिया, जिससे मेरे सब दुख दूर हो गए हैं और अब मेरा जीवन सुखी हो गया है। सतगुरु ने मुझे माया के अंधे कुएं से बाहर निकालकर अपना बना लिया है। बाह पकड़ कर लीजिए अपने गृह अंधकूप ते माया। मेरे सच्चे पातशाह ने सारे कर्म बंधन काट दिए हैं और बिछड़ी हुई आत्मा को परमात्मा से मिला दिया है। मुझ पर सतगुरु ने बड़ी कृपा की है। मानव जीवन का सारा खेल निरंकार प्रभु की शरण में आने का है। वेद भी इसका समर्थन करते हैं। ऋग्वेद में भी निरंकार प्रभु को संबोधित करते हुए कहा गया है कि जिसने अपने आप को तेरे अर्पण कर दिया है उस मनुष्य को उत्तम मार्गों से ले जाता हूँ। तो उस मनुष्य को हर पाप से, दुख से, संकट से, कष्ट से, क्लेश से, बीमारी से बचा लेता है। तो उस मनुष्य की हर पल हर जगह रक्षा करता है। सारी बात है समर्पण की। जिसने सतगुरु के आगे अपने आप को सरेंडर कर दिया उसने सब कुछ पा लिया।
हम दिल से, श्रद्धा से हम निरंकार के सतगुरु के चरणों में नतमस्तक हो जाएं। हर एक जीव में हम निरंकार की ज्योति देखते हुए हर एक का दिल से सत्कार करें, दिल से हम प्यार करें। आज सतगुरु यही चाह रहा है कि हमने कर्म ज़्यादा करने हैं। निरंकार ये मौन है कितना, हम भी कम बोला करें, तो ले बिन रसना से अपनी कुछ ना हम बोला करें। यहाँ सतगुरु ने कर्म पर बहुत जोर दिया है। अगर हम सतगुरु की इस बात को मान रहे हैं तो फिर सही मायनों पर हमें ये ब्रह्म ज्ञान समझ आ गया है। फिर हम गुरु को तो मान रहे हैं, फिर हम गुरु की भी मान रहे हैं। हम बच्चे ये विचार करते हुए दासी से कई प्रकार की भूलें हुई होंगी। दासी भूलों के लिए आप जी से क्षमा प्रार्थी है और दासी सबके भले की कामना के लिए सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए सतगुरु माता सुदीक्षा Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राज माता गुरु बचन अवतार की जय। हाँ संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.